नमस्कार मित्रों, मैं एस आनंद यूनियन एकेडमी में आपका स्वागत करता हूं। हम लोग bihar civil court peon परीक्षा के लिए मैथमेटिक्स सेक्शन को सोल्व कर रहे हैं, जिसमें 35 क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे। हम लोग यूनिक प्रकाशन की बुक से प्रैक्टिस सेट नंबर एक को हल कर चुके हैं, जो बगल में दिख रही है, और आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर दो को सोल्व करने जा रहे हैं। प्रैक्टिस सेट नंबर वन का लिंक हम इसके डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आइए हम लोग इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं, प्रैक्टिस सेट नंबर दो का। पहला क्वेश्चन कहने का मतलब ये क्वेश्चन जो होगा वह 51 नंबर क्वेश्चन होगा। आइए हम लोग इसका पहला प्रश्न देखते हैं, 51 नंबर क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन कहता है कि 23, 45, 64, 81 और 77 का माध्य है। यानी कि इसका माध्य निकालना है। माध्य का मतलब क्या होता है? माध्य का मतलब होता है औसत, यानी कि आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। तो क्या करेंगे, सबका योग निकालेंगे। 23 प्लस 45 प्लस 64 प्लस 81 प्लस 77 और बट्टा इसकी गिनती कीजिए, one two three four five, पाँच है तो पाँच से क्या करेंगे, भाग देंगे। तो सबसे पहले तो इसको जोड़ना पड़ेगा, जोड़िए सात और एक कितना हो जाएगा आठ, आठ चार बारह, बारह और आठ कितना हो जाएगा बीस, बीस का जीरो तो हासिल हो गया हमारे पास दो, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और छह इक्कीस, इक्कीस, इक्कीस और चार कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस और दो सत्ताईस और दो हासिल है कितना हो जाएगा उनतीस, और उनतीस में क्या करेंगे हम लोग, भाग देंगे पांच से। तो देखिए इसको कैसे सोल्व करेंगे, लिखेंगे उनतीस गुना दस और बट्टा में पांच, इस पांच से इसको काट देंगे तो यह बन जाएगा दो, दोनों बात तो एक ही है, अर्थात कितना हो जाएगा दो, जब दो से गुना करेंगे तो 58, अर्थात जिस ऑप्शन में अंठावन दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 में कहता है कि ए और सी एक कार्य को 20 दिनों में पूरा कर सकता है, बी और सी उसी कार्य को उसी कार्य को 12 दिनों में कर सकते हैं, ए बी और सी मिलकर इसे 8 दिनों में पूरा कर सकते हैं, ए और बी मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में करेंगे। ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले हम लोग इसका जो टाइम दिया हुआ उसको लिख देंगे। ए और सी का टाइम कितना दिया हुआ है या कितने दिनों में करेगा, 20 दिनों में करेगा। उसके बाद दिया हुआ है कि बी और सी कितने दिनों में करेगा, 12 दिनों में। और उसके बाद में दिया हुआ है ए बी और सी कितने दिनों में काम को करेगा, 8 दिनों में पूरा करेगा। अब देखिए उसके बाद हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि ए और बी मिलकर, ए और बी मिलकर हमसे पूछा गया है कि कितने दिनों में करेगा। अब सबसे पहले इसकी इफिशियंसी निकालेंगे। जब इसकी इफिशियंसी निकालिएगा तो इसका एलसीएम लीजिएगा तो 120 आएगा। 120 में जब आप भाग दीजिएगा 20 से तो कितना बार में कट जाएगा, 6 बार में कटेगा। 12 से भाग दीजिएगा तो कितना बार में कटेगा, 10 बार में कटेगा। और 8 से भाग दीजिएगा तो कितना बार में कट जाएगा, 15 बार में कट जाएगा।
तो सबसे पहले ए और बी की इफिशियंसी को हम लोग ज्ञात करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि देखिए एसी को क्या करेंगे, एबीसी में से एसी के एसी को जब घटाएंगे तो हमको किसका मान प्राप्त हो जाएगा, बी का। तो 15 में से कितना जाएगा, 6 जाएगा, तो क्या बचेगा, 9 बचेगा, और यह किसका मान है, यह मान है बी का। उसके बाद अब ध्यान से देखिएगा, एबीसी में से एबीसी में से यदि बीसी के मान को घटा दिया जाए, किसके मान को, बीसी के मान को घटा दिया जाए तो हमको क्या प्राप्त हो जाएगा, ए का मान प्राप्त हो जाएगा। तो 10, 15 में से 10 चला जाएगा तो क्या बचेगा, 5 बचेगा। यानी कि सिर्फ ये दोनों का मिलकर क्षमता कितना हो जाता है, 14 हो जाता है। यानी कि यह दोनों मिलकर काम को करेंगे, यानी कि हम 14 में कितना से गुना कर दे कि किसी इसमें से एक के गुणनफल के बराबर हमके माह हमें मान प्राप्त हो जाए। जो इच्छा हो आप उसको लिख सकते हैं। तो क्या लिखेंगे, 12 गुने 10 लिख दिए। यह कटेगा कितना बार में, 6 बार में कट जाएगा 2 से। उसके बाद में यह 2 से कटेगा तो कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। Y बराबर कितना हो जाएगा, 60 बटा सात हो जाएगा। अर्थात जिस ऑप्शन में 60 बटा सात दिन दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 में कहता है कि किसी उत्पाद का अंकित मूल्य 500 रुपया है, 10% और 10% के क्रमिक छूट के बाद विक्रय मूल्य क्या होगा। ध्यान से देखिएगा इस प्रकार के क्वेश्चन कैसे बनाएंगे। देखिए 500 रुपया अंकित मूल्य है, 10% का छूट दे दिया तो बचा कितना, 90%, अर्थात 90 बट्टा सौ हो जाएगा। उसके बाद फिर 10% का छूट दिया तो क्या हो जाएगा, 90 बटा सौ हो जाएगा। और जो यह मान आ रहा है यही हमारा एसपी हो जाएगा, यानी कि विक्रय मूल्य हो जाएगा। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद में यहां पर भी है डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब इसको गुना कीजिए, कितना हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी, और इक्यासी में हम लोग गुना करेंगे 5 से तो क्या आ जाएगा, 405 रुपया, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। यह पहला तरीका हो जाएगा। दूसरा तरीका अगर ध्यान से देखिएगा, जो पर, ऐसे भी बना सकते हैं कि 10% प्लस 10 माइनस 10 गुना 10 और बटा क्या हो जाएगा, 100। यह एकल छूट बराबर कितना हो जाएगा, 20। अब 20 में से देखिए एक घट जाएगा तो क्या बचा, 19% को हमको क्या मिल रहा है, दोनों 20% का छूट नहीं है, वो दोनों क्रमिक छूट है, तो एकल जब निकाले तो 19% ही हमको छूट मिल रहा है। तो 19% जब छूट मिल रहा है और किसी चीज का दाम है 100%, 100% बराबर 500 रुपया उसका दाम है, 500 रुपया दाम है, हमको कितना भर, भरपाई करना है, 81%। तो 81% बराबर क्या होगा, तो 500 बटा में 100 और गुना में क्या हो जाएगा, 81, अर्थात क्या हो जाएगा, फिर कटेंगे तो 405 रुपया ही हमारा आंसर आ जाएगा। लेकिन यह तरीका दूसरा हो गया, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 बहुत ही आसान क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है। कहता है कि दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पांच है और उनके घनों का योग 1512 है, उनके अंतर का वर्ग क्या है। यानी कि देखिए जो दो संख्या है वह किस अनुपात में है, चार और पांच के अनुपात में है। तो इसमें करेंगे क्या कि अनुपातिक गुना करेंगे, इसमें भी और इसमें भी। और अब देखिए उसके बाद कह रहा है कि इन दोनों जो संख्या है ना उनके घनों का योग दिया हुआ है, तो इसका घन करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार का घन करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौसठ एक्स क्यू, और योग चाहिए प्लस, यह कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस एक्स क्यू बराबर कितना हो जाएगा एक हजार पांच सौ बारह के बराबर हो जाएगा। अब इस सबको जोड़ेंगे, जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ नवासी एक्स क्यूब बराबर एक हजार पांच सौ बारह। देखिए यह कितना बार में कटेगा, यह इससे कट जाएगा आठ बार में कटेगा। कितना बार में कटेगा, आठ बार में कटेगा। तो देखिए x का मान क्या हमें प्राप्त हो जाएगा, एक बार लिख देते हैं एक्स क्यूब बराबर आठ आया तो x का मान हमें कितना प्राप्त होगा दो, क्योंकि इधर भी दो का क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, पावर बराबर आपस में पावर जब बराबर हो जाएगा तो बेस का जो मान होता है वह भी बराबर हो जाता है। अब इससे क्या हुआ कि पहले हमको संख्या प्राप्त हुआ, तो संख्या क्या क्या प्राप्त हुआ, देखिए संख्या बराबर जो आएगा वह कितना हो जाएगा, चार दूना आठ हो जाएगा, यानी कि फोर एक्स और कितना है फाइव एक्स है, तो एक संख्या हम लोग का जो होगा वह कितना हो जाएगा, चार गुना दो बराबर में हो जाएगा आठ, और एक कितना हो जाएगा हम लोगों का पांच गुने दो बराबर दस। अब कहा गया है उनके अंतर का वर्ग करें, यानी इन दोनों में कितना का अंतर है, तो 10 माइनस आठ, तो इन दोनों में कितना का अंतर है दो का, और इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा चार, और यही हम हमको ऑप्शन में दिया हुआ है और यही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 में कहता है कि ए और बी एक कार्य को क्रमशः आठ और सोलह दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि वे तीन दिनों तक इस कार्य को एक साथ काम करते, एक साथ करते हैं तो कार्य कितना, कार्य का कितना भाग बचा है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे। ए लिखेंगे, उसके बाद में बी लिखेंगे, यहां टाइम लिखेंगे, यहां पर इफिशियंसी लिखेंगे। उसके बाद में यह आठ दिनों के लिए कर रहा है और यह कितने दिनों में कर रहा है, सोलह दिनों में पूरा कर रहा है। इसकी इफिशियंसी पहले सबसे बड़ी है काम की हम लोगों को इफिशियंसी ज्ञात करना, इसकी इफिशियंसी हमें प्राप्त हो गई। अब ध्यान से देखिए क्या बोलता है, दोनों मिलता है तो दोनों मिलेगा तो कितना काम करेगा, दो और एक तीन, और तीन काम करता है और तीन दिनों के लिए करता है तो तीन तिया कितना हो जाएगा, नाइन काम को इन लोगों ने कर दिया है। अब देखिए हमारे पास काम कितना मौजूद है, सोलह, तो सोलह में से शेष काम बराबर क्या लिखेंगे, लिखेंगे शेष बराबर सोलह। टाइम बार बार बोलते हैं कि टाइम और इफिशियंसी के गुणनफल को काम कहते हैं, तो 16 माइनस नाइन हो जाएगा तो कितना शेष बचेगा हमारे पास, सात। और देखिए जो टोटल काम है ना उससे भाग दे देते हैं तो यहां पर भाग निकल जाएगा, यानी जो बचा हुआ मान है सात बटा सोलह भाग अभी भी काम बचा हुआ है, अर्थात जिस ऑप्शन में सात बटा सोलह लिखा गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 में कहता है कि क्रिकेट खेल के पहले 20 ओवरों में औसत रन पांच दशमलव पांच जीरो था। 290 रन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए शेष 30 ओवरों में आवश्यक औसत रन क्या होगा। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे हम लोग। पहले यानी कि 20 ओवर में कितना रन आया है टोटल, 20 ओवर में कुल रन, कुल रन। तो देखिए क्या होगा, देखिए औसत दिया हुआ है तो औसत में क्या करेंगे, संख्या से हम लोग गुना कर देंगे तो हमको यह टोटल रन पता चल जाएगा। तो कितना हो जाएगा हम लोगों का, देखिए इससे इसको यहीं पे कैंसिल कर दीजिए ताकि आपको समस्या कम होगी। पांच दूना कितना हो जाएगा, दस के जीरो और दस और एक कितना हो जाएगा ग्यारह, अर्थात बीस ओवर में एक सौ दस रन आया है। और हमारा लक्ष्य कितना है, देखिए यहीं पे लिख देते हैं, लक्ष्य हमारा कितना है, लक्ष्य है दो सौ, लक्ष्य है दो सौ नब्बे रनों का, लक्ष्य है दो सौ नब्बे रनों का। अब कितना ओवर बाकी है, तो तीस ओवर बाकी है, तो तीस लिखा हुआ है कि शेष तीस ओवरों में आवश्यक औसत रन क्या होगा। तो लिखेंगे यहां पर शेष, शेष तीस ओवरों, तीस ओवरों में, में औसत रन, डायरेक्ट लिख दे रहे हैं औसत रन, इतना तो नहीं लिखना चाहिए था, जल्दी जल्दी बना लेना चाहिए था, आवश्यक रन। अब देखिए क्या करेंगे, कुल जो लक्ष्य है हमारा कितना है दो सौ नब्बे का, और हमें कितना अंक, कितना रन प्राप्त हो गया है, तो हमको रन प्राप्त हुआ है एक सौ दस रन। तो जीरो का जीरो, आठ का आठ, एक सौ अस्सी, यानी अभी भी हमको कितना रन चाहिए, एक सौ अस्सी रन चाहिए। कितना चाहिए, एक सौ अस्सी रन चाहिए। तो एक सौ अस्सी रन चाहिए और हमारे पास ओवर की संख्या कितना है तीस। इससे क्या करेंगे, भाग दे देंगे, तो भाग देंगे तो हर ओवर में हमको कितना रन चाहिए, छह रन। कितना बार में यह कटेगा, सिक्स बार में कटेगा, अर्थात छह रन हर ओवर में हमको चाहिए। अर्थात जिस ऑप्शन में सिक्स दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए यह क्या दिया हुआ है, यह सिंप्लीफिकेशन का एक क्वेश्चन दिया हुआ है और कहता है कि इसका मान क्या है, यानी कि मान है, यानी ऑप्शन हमारे सामने दिया हुआ है। देखिए सबसे पहले हम लोग किसका भाग, भाग की क्रिया करेंगे, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, बचेगा दो प्लस, उसके बाद में यह कितना आ जाएगा छत्तीस का अठारह, और यह कितना हो जाएगा माइनस में सात। आप बताइए अब कितना होगा, देखिए इसमें से दो कैंसिल होता है माइनस पांच बचेगा, और माइनस पांच अठारह में से माइनस घटा दें कितना हो जाएगा माइनस, या कि जिस तरीके से आपका इच्छा हो उस तरीके से कैलकुलेशन कीजिए, वही हमारा आंसर आएगा। अर्थात जिस ऑप्शन में तेरह दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 में कहता है कि एक खोखले लोहे का पाइप 10 सीएम लंबा है और इसका बाहरी व्यास 18 सेमी है। यदि पाइप की मोटाई 2 सेमी है और लोहे का भार 8.5 ग्राम प्रति सीएम क्यू है तो पाइप का भार निम्न में से किसके निकटतम है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। पहले एक लोहे का पाइप बना देंगे। मान लिए कि यह लोहे का एक पाइप हो गया जो कितना लंबा है 10, यानी कि ऊंचाई का काम करेगा, 10 सीएम का हो जाएगा। उसके बाद देखिए व्यास के बारे में बताया गया है, यहीं पर लिख देते हैं व्यास के बारे में, इसके बारे में बताया गया है कितना इसका व्यास, व्यास है 18 सीएम, यानी कि त्रिज्या जो होगा आर बराबर क्या हो जाएगा, इसको देखिए खोखला है तो इसको एक बड़ा आर लिखेंगे, यहीं पे लिख देते हैं बड़ा आर बराबर हमारा क्या हो जाएगा 9 सीएम में है तो सीएम प्राप्त होगा। अब देखिए उसके बाद बोला है कि यह मोटा है, कितना मोटा है 2 सीएम मोटा है, तो आंतरिक जो यानी कि एक और आर जो छोटा वाला होगा अंदर से यहां तक, यहां तक, यहां से यहीं तक, और उसके बाद में एक जो यहां से यहां तक है इस सट रहा है वह बड़ा वाला आर है, तो यह जो होगा वह दो, दो सीएम घट जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा 7 सीएम हो जाएगा। अब ध्यान से देखने वाली बात है कि खोखले गोला, गोला है जो यह बेलन के भांति काम कर रहा है, यह बेलन है, तो इसका आयतन पहले निकालेंगे तो हो जाएगा खोखले, खोखले लोहे, खोखले लोहे का आयतन बराबर, तो देखिएगा होगा इसमें क्या क्या होता है, अ, बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई, पाई कॉमन ले लेंगे और एच कॉमन ले लेंगे और आर स्क्वायर को और माइनस आर स्क्वायर ऐसे कर देंगे। एक बार जोड़ देते हैं घटा देते तो बात वही चीज आता हमारे पास। इसका मान हो जाएगा बाईस बटा सात गुना हो जाएगा दस। उसके बाद में यहां पर हम लोगों के पास क्या करेंगे, एक बार जोड़ देंगे एक बार घटा देंगे, तो एक बार जोड़ेंगे तो कितना हमको प्राप्त होगा सोलह, और एक बार घटा देंगे तो हमको कितना प्राप्त होगा दो, और यही हो जाएगा सीएम क्यू। अब बात को ध्यान से समझने वाली बात है, इच्छा हो तो आप यहां पर कैलकुलेशन कीजिए, नहीं तो यही इसको इसी तरह छोड़ दीजिए। अब ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक सीएम, एक सीएम क्यू का जो मान है वह कितना है आठ दशमलव पांच ग्राम है, इतना है। तो अगर इतना है तो आगे इसको बढ़ाना है तो इसको क्या करना होगा, इस संख्या में इधर से इधर से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि इतना सीएम क्यू का मान हमको कितना क्या प्राप्त होगा, यानी कि बाईस बटा सात गुना दस गुना सोलह गुना दो सीएम क्यू बराबर व्हाट. तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा हम लोगों का बाईस बटा सात गुना दस गुना में सोलह और गुना में हो जाएगा क्या हम लोगों के पास दो, और फिर से गुना होगा कितना से, आठ दशमलव पांच से। कितना से गुना होगा, आठ दशमलव पांच से। तो यह किस चीज में बदल गया, ग्राम में। उसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद हमको एक हजार से इसमें भाग देना पड़ेगा, तब यह किस चीज में बदल जाएगा, केजी में बदल गया। और जब आप इसका कैलकुलेशन कीजिएगा ना तो यह निकटतम जो मान आएगा वो आठ दशमलव पांच चार केजी में आएगा, और जिस ऑप्शन में आठ दशमलव पांच चार केजी दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 में कहता है कि साधारण ब्याज पर कोई राशि चार वर्षों में चार सौ रुपया और पांच वर्षों में चार सौ बीस रुपया होती है, वह राशि क्या है। बहुत आसान है, ध्यान से देखिएगा। क्या बोलता है कि पांच वर्षों में, पहले बड़ा वाला मान ऊपर लिख दीजिए, पांच वर्षों में कोई राशि और उसके बाद यह साधारण ब्याज है चार सौ बीस रुपया हो जाता है और चार वर्षों में यह चार सौ रुपया हो जाता है। तो देखिए यह जो अंतर जो आ रहा है ना यहां पर, वह ब्याज है। एक साल, एक साल का ब्याज आ रहा है, क्या आ रहा है, एक साल का ब्याज का अंतर आ रहा है, ये बात जरूर सोचिएगा। तो कितना हो जाएगा, बीस रुपया एक साल का। तो आपकी इच्छा, जिसमें मन करे उसमें रख दीजिए, इच्छा हो तो इसमें भी पांच साल का कितना सौ घटा दीजिए, या इसमें से भी चार साल का आप घटा दीजिए, दोनों में से किसी में से जिसमें इच्छा हो। यह जो है ना यह मिश्रधन है, यह दोनों कितना है, क्या है, मिश्रधन है, मिश्रधन है। उसमें से ब्याज घटाएंगे तो कितना, अगर ऊपर वाले में से घटाना होगा तो पांच साल से इसका मल्टीप्लाई कर देंगे कि एक साल में बीस रुपया ब्याज मिलता है तो पांच साल में कितना हो जाएगा, सौ रुपया, तो घटा दीजिए तो चार सौ बीस और माइनस इसमें से घटा देंगे सौ रुपया, यानी कि यह हमारा जो है ना यह मिश्रधन है और यह क्या है, ब्याज है। तो अब क्या हमें प्राप्त हो जाएगा, मूलधन, यानी कि वह राशि, तो कितना हो जाएगा तीन सौ बीस रुपया, और जिस ऑप्शन में तीन सौ बीस रुपया दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में कहता है कि एक बल्लेबाज ने एक सौ बीस रन बनाए, कितना रन बनाए, एक सौ बीस रन बनाए, जिसमें पंद्रह चौके और दो छक्के शामिल थे। विकेटों के बीच दौड़कर उसने कितने प्रतिशत रन बनाए। ध्यान से देखिएगा, टोटल रन हमारे पास कितना है, एक सौ बीस रन। कुल रन, कुल रन जो है वो कितना बनाया है बल्लेबाज, एक सौ बीस रन। उसके बाद आप ध्यान से देखिएगा, पंद्रह, पंद्रह चौका मारा है, तो पंद्रह चौका मतलब चार, तो कितना रन हो जाएगा, पंद्रह चौका साठ रन। उसके बाद देखिए दो छक्का मारा है तो दो गुने सिक्स से करेंगे गुना तो कितना हो जाएगा, यानी कि बारह, यानी कि टोटल बहत्तर रन तो उसने चौका और छक्का से बटोरा है। तो कितना विकेटों के बीच, यानी कि जो विकेट एक यहाँ है और यहाँ यहाँ है, इसके बीच में दौड़कर जो रन लिया जाता है, वही बात यह कह रहा है।
तो विकेटों के बीच वाला रन कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा 120 माइनस में कितना बहत्तर, अर्थात कितना हो जाएगा 48 रन बीच में दौड़ कर लिया है। तो पूछ रहा है कि परसेंटेज में बताइए, तो क्या हो जाएगा प्रतिशत बराबर, यानी कि परसेंटेज में जो मान चाहिए हमको कितना हो जाएगा 48, और किस किससे इस कंपेयर करना है टोटल से, कुल का, तो क्या हो जाएगा 120 और गुना कितना हो जाएगा 100%, तो कितना हो जाएगा इससे कटेगा तो 12 चौका 48 और एक शून्य से एक शून्य कट गया तो कितना हो जाएगा 40%, और जिस ऑप्शन में 40% दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 में कहता है कि एक निश्चित राशि पर दो वर्ष के लिए 6% प्रति वर्ष की दर से साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर 3.6 रुपया है, वह राशि क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। पहले आप एस आई निकालिए, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज। तो देखिए एक साल में 6% और दूसरे साल भी 6%, तो कितना प्रतिशत हुआ 12%। अब सी आई को निकालिए, तो सी आई देखिए कितना होगा, यह हो जाएगा दो साल के लिए ना, तो आप ऐसे दो बार कीजिए ना, यह आएगा बारह दशमलव तीन छह। आप दो चार बार कैलकुलेशन कीजिएगा तो आप खुद ही सीख जाइएगा इस चीज को बनाना, और बिना कलम चलाए भी इसका आंसर आप लेकर आ सकते हैं। जब यह आपके माइंड में बन जाएगा ना तो फटाफट बनेगा। यह हो जाएगा छत्तीस, यानी इसका कैलकुलेशन करेंगे हम लोग तो कितना आएगा बारह दशमलव तीन छह प्रतिशत, अर्थात बारह दशमलव तीन छह प्रतिशत। देखिए तो सी आई हमेशा बड़ा होगा, तो सी आई में से बारह परसेंट घटाइए तो आपको क्या प्राप्त होगा जीरो दशमलव तीन, जीरो दशमलव तीन छह प्रतिशत। और यही जीरो दशमलव तीन छह प्रतिशत जो अंतर में यहां आ रहा है ना, वही रुपया में अंतर में होगा तीन दशमलव छह रुपया। अब इससे हमसे जो पूछेगा ना उसका हम जवाब देंगे। हमसे पूछा गया वह राशि क्या है, यानी हंड्रेड परसेंट बराबर। तो आप बताइए कि हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, हंड्रेड परसेंट बराबर तीन दशमलव छह जीरो दशमलव तीन छह और गुना हो जाएगा हंड्रेड। देखिए यहां जब इसको काटिएगा ना तो यह कट जाएगा छत्तीस से छत्तीस, एक शून्य से एक शून्य कैंसिल हो जाएगा, और यह जो एक दशमलव यहां एक्स्ट्रा है ना यह यहां आ जाएगा, यानी कितना हो जाएगा एक हजार हो जाएगा। और जिस ऑप्शन में एक हजार रुपया दिया गया होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए कितना आसान है, बहुत आसान है, जब समझ जाइएगा ना तो बिना ऐसे बनाए ही इसका आंसर आप दे दीजिएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 में कहता है कि यह भी फिर से एक सिंप्लीफिकेशन दिया हुआ है और यह कहता है कि का मान क्या है, यानी इसको सोल्व करना है। ध्यान से देखिएगा इसको कैसे सोल्व करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे आठ गुना, पहले भाग की क्रिया करेंगे तीन और बट्टा में हो जाएगा छह ऐसे, फिर कर देंगे प्लस सेवन माइनस फोर गुना दो, और फिर यहां पर भाग है तो आप पहले भाग ही दे दीजिए, भाग, उसके बाद में प्लस हो जाएगा, फिर एट हो जाएगा और माइनस में वन हो जाएगा।
अब उसके बाद देखिए क्या होगा, उसके बाद इस यह कट रहा है इससे, तो यह दो बार में कटेगा और इस, इस दो से फिर यह कट जाएगा कितना बार में, तो यह कट जाएगा चार बार में। यहां पर हो जाएगा चार प्लस में सात। ध्यान दीजिए जब इसका गुना करके फिर भाग देंगे तो क्या फर्क पड़ता है, इससे यह कैंसिल हो जाएगा, अर्थात और उसके बाद में यह घट जाएगा दो, तो क्या बचेगा यहाँ पर सात न बच के क्या बच जाएगा, डायरेक्ट लिख देते हैं पांच हो जाएगा और प्लस में क्या है आठ है, उसके बाद में माइनस में क्या है दस है। तो देखिए माइनस दस बनाने के लिए पांच चार नौ और एक इसमें से ले लेंगे तो दस हो जाएगा, तो क्या बचा हमारे पास सात, और जिस ऑप्शन में सात दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 यह रेशियो का क्वेश्चन है। कहता है कि यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी बराबर पांच अनुपात छह और सी अनुपात डी बराबर आठ अनुपात नौ है तो ए अनुपात डी का मान क्या है। ध्यान से देखिएगा, इस क्वेश्चन को बनाने का दो तरीका होगा। पहला तरीका जैसे दिया हुआ है आप वैसे ही सजा दीजिए। फिर दिया हुआ है कितना, बी अनुपात सी बराबर पांच अनुपात छह, फिर कितना दिया हुआ है सी अनुपात डी बराबर कितना दिया हुआ है आठ अनुपात नौ। लेकिन यह ध्यान रहे कि यह भी जो इस क्रम में है उस क्रम में होना चाहिए, उसी क्रम में इस मान को भी रखना चाहिए। डायरेक्ट इसको गुना कर दीजिएगा ना सीधा पूरा, तो ए का मान निकल जाएगा, और डायरेक्ट इसको गुना कर दीजिएगा तो आपको डी का मान निकल जाएगा। किसका मान निकल जाएगा, डी का मान निकल जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा तो लिख देंगे डायरेक्ट ए अनुपात डी, ए अनुपात डी बराबर, इसको डायरेक्ट गुना कीजिए, दो गुने पांच गुने आठ अनुपात तीन गुने छह गुने नौ हो जाएगा। ऐसे देखिए कट रहा है, यह कट रहा है तो इसको काट दीजिए, दो से कटेगा तो कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा आठ पच्चीस चालीस, और कितना हो जाएगा इकतालीस, सॉरी इकतालीस बोल रहे हैं, नौ नौ इक्यासी, कितना हो जाएगा इक्यासी। और जिस ऑप्शन में चालीस अनुपात इक्यासी दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा। पहला तरीका। दूसरा तरीका यह भी है आपके सामने कि अगर यह बातें आपको नहीं समझ में आ रही है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात, और सबके मान सबके सामने रखिए, दो अनुपात तीन हो जाएगा। फिर उसके बाद में क्या हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा हम लोग के पास पांच अनुपात छह हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, दिया हुआ है सी अनुपात डी, तो कितना हो जाएगा आठ अनुपात नौ, ऐसे बन जाएगा। फिर भी उसको भी आप जब गुना कीजिएगा तो आपको यही मान हम, हम लोग को क्या होगा प्राप्त होगा। कर दीजिए इसका गुना, देखिए ऐसे गुना होता है, पहले पहले यहां से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा तीन गुना छह गुना नौ, तो यह किसका मान निकल जाएगा, डी का मान निकलेगा। और इसका जो मान निकालना है तो देखिए वही चीज आ गया हमको, कितना दो गुने पांच गुने आठ, बीच में बी और सी का मान हम नहीं निकालेंगे, यह ए का मान है और यह बी का मान है। और फिर इसको जब हम लोग कैलकुलेशन करके काटे, सॉरी बी नहीं डी है, बार बार बी के जगह डी के जगह पर बी ही लिख दे रहे हैं, तो कितना आएगा, फिर वही चीज हो जाएगा कैंसिल, और कितना आ जाएगा चालीस अनुपात इक्यासी, और जिस ऑप्शन में चालीस अनुपात इक्यासी दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कहता है कि बावन मीटर लंबे और सैंतालीस मीटर चौड़े पानी के टैंक में 220 वस्तुएं डाली गई। यदि एक वस्तु द्वारा विस्थापित पानी का औसत विस्थापन 4.5 मीटर क्यूब है तो टैंक के जल स्तर में लगभग वृद्धि कितनी होगी, यानी कितना पानी ऊपर की तरफ बढ़ा है। तो ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे हम लोग सोल्व करेंगे। इस क्वेश्चन में हम लोग लिखेंगे कि दो सौ बीस, 220 वस्तुओं, दो सौ बीस, दो सौ बीस वस्तुओं द्वारा, 220 वस्तुओं द्वारा, 220 वस्तुओं द्वारा टैंक का, टैंक का विस्थापित, टैंक का विस्थापित जल का आयतन, तो उसका आयतन कितना हो जाएगा। देखिए एक वस्तु से 4.5 मी-, मीटर क्यूब विस्थापित होता है तो 220 से कितना होगा, तो लिख देंगे 220 और गुना कितना हो जाएगा 4.5। तो जब हम लोग इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग को कितना प्राप्त होगा, यहां पर बट्टा में यही से जीरो बन जाएगा तो इससे यह कैंसिल हो जाएगा, यह बच गया हम लोग का बन गया कितना 90, यानी कि अगर इसमें का 2 से गुना कर देंगे तो यह क्या बन जाएगा 90, यानी जीरो का जीरो, उसके बाद में क्या हो जाएगा 9 का 9 और उसके बाद फिर से हो जाएगा हम लोग के पास 9, यानी 990 मीटर क्यूब इतना पानी विस्थापित हो रहा है। अब ध्यान से देखिएगा, हम जानते हैं यह आयतन हमारे सामने आ गया, तो लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, यानी कि आयतन बराबर आयतन करेंगे तो लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई बराबर लिख देंगे कितना 990 मीटर क्यूब। उसमें दिया हुआ है कितना, लंबाई हम लोगों को दिया हुआ है बावन मीटर, तो लिख देंगे बावन गुना कितना सैंतालीस और उसके बाद में ऊंचाई ज्यों का त्यों रहने देंगे तो क्या हो जाएगा 990, कितना हो जाएगा 990 मीटर क्यूब। उसके बाद एच का मान निकालिए तो एच बराबर हमें क्या प्राप्त हो जाएगा 990 और बट्टा में क्या हो जाएगा बावन गुना हो जाएगा सैंतालीस। अब कटा यह तो किस चीज में प्राप्त हुआ मीटर में, किस चीज में प्राप्त हुआ हम लोग को यह मीटर में, और इसके बाद इसको क्या करेंगे हम लोग हंड्रेड से गुना कर देंगे तो किस चीज में बदल जाएगा सीएम में। और जब यह सब करके आप भाग दीजिएगा टोटल चीज का इसका, तो जब हम लोग भाग देंगे तो यह मान आएगा जानते हैं कितना चालीस, दशमलव पाँच, चालीस दशमलव पाँच सी एम। क्या आएगा? चालीस दशमलव पाँच सी एम, और यही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 में कहता है कि चालीस हजार रुपये में एक्स, यह नाम है, एक्स एक स्कूटर खरीदता है और मरम्मत पर पांच हजार रुपया खर्च करता है, वह इसे चौवन हजार रुपया में बेच देता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या है? ध्यान से देखिएगा लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे। कितना में वह खरीदता है? चालीस हजार में, और पांच हजार मरम्मत लगा तो पैंतालीस हजार का उसका खर्च आ गया और बेच दिया चौवन हजार में, तो कितना उसको मुनाफा हो गया? नौ हजार। तो क्या लिखेंगे? लाभ प्रतिशत बराबर, डायरेक्ट लिख देते हैं, लाभ प्रतिशत बराबर नौ हजार और बट्टा वो टोटल खर्च कितना किया था? पैंतालीस हजार, तो डायरेक्ट लिख देंगे पैंतालीस हजार और गुना लिख देंगे हंड्रेड परसेंट। बिना कलम चलाए भी यह बन सकता था, फिर भी इसको हम बना दिए। नौ से यह कट गया, कितना हो जाएगा? पांच, और पांच से कट जाएगा तो यह कितना हो जाएगा? बीस, अर्थात फाइनल रिजल्ट कितना होगा? बीस परसेंट, और जिस ऑप्शन में बीस परसेंट दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 में कहता है ए और बी के पास कुल राशि अठारह सौ रुपया है, यदि ए की राशि का चार बटा तीन बी की राशि के दो बटा तीन के बराबर है तो बी की राशि कितनी है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए कैसे बनाएंगे। ए का चार बटा तीन बराबर है बी के दो बटा तीन के, तो इससे यह कैंसिल हो जाएगा और इससे यह कैंसिल हो जाएगा, अर्थात ए अनुपात बी बराबर कितना आएगा? ए अनुपात बी बराबर, तो देखिए यहां जो है ना यह ए का मान है और यह जो है बी का मान है, तो क्या हो जाएगा? दो अनुपात, सॉरी दो बोल रहे हैं, एक अनुपात ना, एक अनुपात, एक अनुपात दो हो जाएगा। अब देखिए तो इन्हीं दो, इन्हीं का मतलब कि योगफल कितना दिया हुआ है अठारह सौ, अनुपात तीन बराबर कितना हो जाएगा अठारह सौ रुपया। तो हमसे किसके बारे में पूछा गया है? बी के बारे में पूछा गया है, तो बी का मान कितना है दो, अर्थात अनुपात दो बराबर क्या हो जाएगा? अनुपात दो बराबर बारह सौ रुपया हो जाएगा, और जिस अनु जिस ऑप्शन में बारह सौ रुपया दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 में कहता है कि चार वर्ष पहले पति पत्नी और उनके बच्चे की औसत आयु 26 वर्ष थी और तीन वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की औसत आयु 22 वर्ष थी, पति की वर्तमान आयु क्या है? ध्यान से देखिए क्वेश्चन कैसे बनाएंगे। पति यानी कि हस्बैंड, पत्नी यानी कि वाइफ और बच्चा यानी कि चाइल्ड। देखिए क्या कहता है, चार वर्ष पहले उनका औसत आयु कितना था? 26। तो क्या लिखेंगे? 26 और गुना कर देंगे कितना? तीन। लेकिन कब का बात बताया है? देखिए चार वर्ष पहले, तो चार वर्ष पहले तो तीनों का चार लिख देंगे, चार का चार लिखेंगे और फिर तीन से गुना करेंगे, यानी सब तीनों ना चार चार साल बढ़ा है तो वर्तमान में योग आ गया, तो कितना हो जाएगा? चार तिया बारह, एक सौ बीस। आप देख लीजिए कितना आएगा। देखिए इसमें हमने किया क्या, तीन कमल ले लिया, छब्बीस और चार तीस, सॉरी माफी चाहते हैं, छब्बीस चार तीस और तीस तिया कितना हो जाएगा? नब्बे ना होगा, एक सौ बीस लिख दिए तो कितना आया? नब्बे वर्ष। अब ध्यान दे, देख से देखिएगा, तीन वर्ष पहले पत्नी यानी कि वाइफ और क्या है बच्चे का औसत आयु कितना था? बाईस वर्ष, और गुना करेंगे दो से, न कि तीन कर देंगे, बाईस गुना दो, और फिर कितने वर्ष पहले? तीन वर्ष पहले, तो तीन प्लस में कर देंगे, सॉरी प्लस नहीं गुना ना होगा, आ, तीन गुना दो कर देंगे। तो देखिएगा फिर दो कमा लेंगे तो क्या बचेगा? बाईस और तीन कितना हो जाएगा? पच्चीस, और पच्चीस दूना पचास, पचास वर्ष। अब ध्यान से देखिएगा एक चीज इसमें, देखिए पति पत्नी और बच्चा का उम्र तीनों का मिलाकर वर्तमान में कितना है? नब्बे साल है, और पत्नी और बच्चा का कितना है? पचास वर्ष है, तो घटा देंगे तो क्या निकल जाएगा? पति का निकल जाएगा, यानी हस्बैंड कितने वर्ष का है? चालीस वर्ष का है, और जिस ऑप्शन में चालीस वर्ष दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कहता है कि दो स्टेशन पी और क्यू के बीच की दूरी 570 किलोमीटर है। एक ट्रेन पी से सुबह पांच बजे चलना प्रारंभ करती है और 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से क्यू की ओर जाती है। एक अन्य ट्रेन सुबह छह बजे क्यू से चलना प्रारंभ करती है और 70 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पी की ओर जाती है। दोनों ट्रेनें किस समय मिलेगी? ध्यान दीजिएगा, इसका सलूशन हम लोग कैसे करेंगे। देखिए मान लीजिए कि दो स्थान है, दो स्टेशन है या स्थान है, जो भी इच्छा हो कह सकते हैं। यह है पी, ऊपर लिख देते हैं इसको, ऊपर यह है पी और यहां पर यह है क्यू। अब क्या कहता है, और दोनों के, इस दोनों के बीच की दूरी कितना है? 570 किलोमीटर है।
एक ट्रेन पी से यहां से चलना शुरू करती है, पी से सुबह पांच बजे, कितने बजे? सुबह के पांच बजे, यह एम लिख देते हैं, पांच एम में चलना शुरू करती है और इसका चाल जो है कितना है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है। उसके बाद क्या करता है, और यह किधर चलना शुरू करती है, क्यू की ओर चलना शुरू करती है, इधर की तरफ जाती है। एक अन्य ट्रेन सुबह छह बजे, कितने बजे, यह सिक्स ए एम में क्यू से चलना प्रारंभ करती है और सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पी की ओर जाती है। यह कितना की रफ्तार से जाती है, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से किधर जाती है, पी की तरफ जाती है। अब ध्यान से देखिएगा तो क्वेश्चन में कहता है कि दोनों कब मिलेगी। पहले तो यह एक घंटा पहले यह छह बजे चला है, यह छह बजे चला है, यह पांच बजे चला है, तो पहले यह छह बजेगा तब तक कितना दूरी तय कर देगा, एक घंटा में यह नब्बे किलोमीटर दूरी तय कर देगा, यानी कि नब्बे किलोमीटर यह इधर की तरफ बढ़ गया। तो इसमें से बचा क्या, यहां पर यह ट्रेन पहुंच गई है छह बजा तब, तो यहां कितना दूरी इन दोनों के बीच में बच गया, घटा दीजिए इसे, घटाएंगे तो कितना आ जाएगा चार सौ अस्सी, कितना दूरी बच गया, चार सौ अस्सी किलोमीटर दूरी। तो ध्यान दीजिएगा, हम जानते हैं कि दूरी बराबर, और जब दोनों सेम डायरेक्शन में आ रही है, ट्रेन हो या कार हो बस हो, तो दोनों का स्पीड जुड़ जाएगा। तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ, देखिए लिख देते हैं एक बार चाहे, यानी कि हम लिख दे रहे हैं नब्बे प्लस में सत्तर और गुना कर देंगे समय, बाकी इसमें कुछ अब नहीं करना है। देखिए जोड़ेंगे तो कितना आएगा हमारे पास एक सौ साठ और कितना जाएगा सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि इससे यह कितना बार में कट रहा है, तीन बार में कट रहा है, यानी कि वह कब मिलेगी, कितने समय के बाद मिलेगी, तीन घंटे के बाद मिलेगी, तीन घंटे के बाद मिलेगी। लेकिन मिलने का समय पूछा गया है एम पी एम में, तो इच्छा हो तो देखिए अगर छह बजे में जोड़ना है तो यह, यह टाइम डायरेक्ट इसमें जोड़ दीजिएगा तो छह तीन नौ बजे वह मिलेगी, या अगर इसमें जोड़ना है तो या तो एक घंटा ये यह भी इसमें जोड़ना पड़ेगा क्योंकि एक घंटा और समय लगा है यहां पर, तो कितना हो जाएगा तीन और एक घंटा यहां जो चल चुका है चार और पांच चार नौ, तो मिलने का समय लिख दीजिए यहां पर, मिलने का समय, मिलने का समय बराबर सुबह का कितना है सिक्स ए एम और plus three, plus three hour, तो क्या हो जाएगा नाइन ए एम में मिलेगा। कब मिलेगा, नौ ए एम में मिलेगा। इच्छा हो जिसमें, या तो इच्छा इसमें इच्छा जिसमें इच्छा हो जोड़ सकते हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 में कह रहा है कि दो कारों की गति का अनुपात छह अनुपात पांच है। यदि दूसरी कार छह घंटे में 600 किलोमीटर चलती है तो पहली कार की गति है। ध्यान से देखिएगा, पहली कार, दूसरी कार और इनकी गति का अनुपात दिया हुआ है छह अनुपात कितना दिया हुआ है पांच। यह क्या है, गति का अनुपात है, गति का अनुपात है। अब दूसरी के बारे में दिया गया है, दूसरी की गति ध्यान से देखिएगा, दूसरी गति कितना है अनुपात में पांच, और इसी का मान दिया गया है कितना गति बराबर गति कर दिए, क्या कर दिए, गति बराबर गति, तो क्या हो जाएगा, दूरी बट्टा में हो जाएगा चाल। तो क्या निकल के आ गया हम लोग के पास, 100, यह कटेगा तो कितना आएगा, 100 किलोमीटर प्रति घंटा। अब बात बात को समझिएगा, अनुपात 5 बराबर 100 किलोमीटर प्रति घंटा, तो अनुपात 1 बराबर क्या हो जाएगा, अनुपात 1 बराबर 20 किलोमीटर प्रति घंटा। अब हमसे क्या पूछा गया है कि ए यानी कि तो पहली कार की गति है, तो पहली की अनुपात में कितना मान है, अनुपात 6, यहां भी लिख सकते हैं अनुपात 6 बराबर कितना हो जाएगा, 120 किलोमीटर प्रति घंटा। और जिस ऑप्शन में 120 किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि यहां पर हम क्या लिख देंगे, 120 किलोमीटर प्रति घंटा, जहां से इच्छा हो वहां से लिख सकते हैं, आंसर हो गया। अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 में कहता है कि एक वस्तु को 400 रुपया में खरीदा गया और इसकी मरम्मत पर 50 रुपया का खर्चा किया गया। इसके अंकित मूल्य पर 10% की छूट देकर इसको 20% लाभ पर बेच दिया गया। वस्तु का अंकित मूल्य क्या है? ध्यान से देखिएगा, हम आपको एक इसके लिए फार्मूला बता चुके हैं। देखिए क्या होता है, एमपी गुना 100 माइनस डिस्काउंट, प्रतिशत लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सीपी गुना 100 प्लस प्रॉफिट, यानी परसेंटेज लगाएंगे ना तो यहां भी परसेंटेज आएगा और परसेंटेज यहां भी आएगा, तो दोनों इक्वल है तो वह कैंसिल भी हो जाएगा, तो काम खत्म हो जाएगा उसका, तो उसमें कुछ सोचना ही नहीं है। तो देखिए क्या पूछा गया है, अंकित मूल्य यानी कि मार्क्ड प्राइस पूछा जा रहा है, तो एमपी का एमपी रहने दीजिए। कितना परसेंट का छूट दिया गया है, 10% का छूट दिया गया, तो बचा कितना, 90%, यानी 90 लिख दीजिए, इक्वल टू सीपी कितना हो जाएगा, देखिए 400 रुपये में तो खरीदा गया है और मरम्मत पर 50 रुपये खर्च किया गया, तो कितना हो जाएगा 450 गुना कितना लाभ हुआ है इसको, 20% का लाभ हुआ है, तो कितना हो जाएगा, 100 में जोड़िएगा तो 120%, और परसेंटेज दोनों में एक ही बार में खुद का ही उसी में कैंसिल कर दिए। देखिए नौ पच्चे पैंतालीस डायरेक्ट कट गया इससे, अर्थात एमपी का मान कितना आ गया, बारह पच्चीस साठ यानी छह सौ रुपया। जिस ऑप्शन में छह सौ रुपया दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए जब इसको आप समझ जाइएगा ना तो आप इसी में कैलकुलेशन करके बिना कलम चलाए भी इसका आंसर दे सकते थे। ये हमको समझाने के लिए आपको, ताकि आप समझ पाए, नहीं तो अगर ये हमारे आपके भी माइंड में अगर ये बस जाएगा तो आप क्या करते, डायरेक्ट ऐसे भी लिखते कि एमपी गुना नब्बे बराबर 450 गुना कितना है 120, इससे काटिएगा पांच बार में, जिस ऑप्शन में एमपी का मान 600 दिया हुआ होगा, इसको लिखेंगे भी नहीं, ऑप्शन टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। अर्थात कौन सा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 में कहता है, ध्यान से देखिए क्वेश्चन, कि दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक यानी कि एचसीएफ और लघुत्तम समापवर्त यानी कि एलसीएम क्रमशः 2 और 60 है। यदि एक संख्या दूसरी संख्या से, एक संख्या दूसरी संख्या से 14 अधिक है तो छोटी संख्या क्या है। ध्यान से देखिएगा, हमारे पास दिया हुआ है एच सी एफ बराबर 2, एल सी एम बराबर हमको कितना दिया हुआ है 60। तो मान लेंगे कि एगो पहली संख्या हो गया जो x है और दूसरी संख्या है जो, और पहली संख्या ही कितना है, यदि एक संख्या 14 दूसरी संख्या से अधिक है तो इसी को क्या करेंगे, 14 अधिक करा देंगे और यह इसी को x कर देंगे, कुछ नहीं है। अब हम जानते हैं कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर लसा गुने मसा होता है, वही क्रिया यहां पर करेंगे। पहली संख्या, तो पहली संख्या हमारी कितना है, x प्लस चौदह गुने दूसरी संख्या बराबर लस यानी कि एलसीएम गुने एचसीएफ हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, इसको गुना भाग करके इसका मान नहीं निकालेंगे, नहीं तो निकालेंगे तो यह द्विघात समीकरण का रूप ले लेगा। ऑप्शन से इसको लाके रख देंगे, कहां से यह दोनों बराबर हो जा रहा है, यानी कि इसका अर्थ कितना हो जाएगा 120। अब देखिए ऑप्शन उठा के रखेंगे यहां पर 6 और यहां रखेंगे 14 और 6, तो कितना हो जाएगा 20, और 6 से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा 120, यानी कि इसका जो मान होगा हमको कितना होगा 6 हो जाएगा, और यह जो बनेगा यह कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा। अर्थात देखिएगा हमसे क्या पूछा गया है, छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, तो कितना आंसर हो जाएगा 6। जिस ऑप्शन में 6 दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 में कहता है कि x काम करने में y से दोगुना अच्छा है, वे एक साथ 18 दिन में काम पूरा कर देते हैं, अलग अलग उस कार्य को पूरा करने में प्रत्येक को कितना दिन लगेगा। ध्यान से देखिएगा, x लिखेंगे, y लिखेंगे और फिर x और y भी लिखेंगे, क्योंकि साथ मिलके कहा है कितना दिनों में काम कर देता है लोग, 18 दिन में। ऊपर हमेशा टाइम लिखेंगे, नीचे हमेशा एफिशिएंसी लिखेंगे। अब ध्यान से देखिएगा, दोगुना अच्छा है इसका मतलब एफिशिएंसी है, यानी दोगुना अच्छा है यानी कि x काम करने में y से दुगुना, यानी कि देखिए y से इसका दुगुना है, यह एक है तो इसकी क्षमता दो हुआ। अब इन दोनों की क्षमता को जोड़िए, कितना हो जाएगा दो और एक तीन। तो अब ध्यान से देखिएगा, जब यहां आ गया कितना टाइम यानी कि समय और इफिशियंसी का जो गुणनफल आएगा ना वह हर जगह उतना ही हमको चाहिए। तो अठारह तिहाई कितना होता है चौवन, तो एक में कितना से गुना कर देगी बन जाए चौवन, तो ये हो जाएगा चौवन, और यहाँ कितना हो जाएगा सत्ताईस दूना चौवन, यानी कि x किसी काम को 27 दिन में करेगा और y उसी काम को कितने दिनों में करेगा चौवन दिन में। जिस ऑप्शन में 27 और चौवन दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 में कहता है कि सात सौ उनासी कॉमा सात, नौ सौ तैतालीस और एक सौ तेईस का लघुत्तम समापवर्त है, यानी कि इसका एलसीएम क्या होगा। तो ध्यान से देखिएगा, seven seven nine comma nine four three comma one two three दिया हुआ है। इसका एलसीएम निकालना है। देखिए यह आप भाग देकर हम चेक कर चुके हैं, यह 41 से कटेगा, तो यह 41 से कितना बार में कटेगा, 19 बार में कटेगा, और यह 23 बार में कटेगा, और यह 3 बार में कटेगा। उसके अलावा कोई ऐसी संख्या नहीं है जो इसको काटे, तो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, इसका एलसीएम बराबर 41 गुना 19 गुना 23 गुना 3 हो जाएगा। और जब इस सबों का आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यह आएगा तिरपन हजार सात सौ इक्यावन, और जिस ऑप्शन में तिरपन हजार सात सौ इक्यावन दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 में कहता है कि एक दुकानदार शुक्रवार को एक बिक्री का आयोजन करता है जिसमें सभी वस्तुओं पर 23% की छूट दी जाती है, फिर भी उसे 10% का लाभ होता है। क्रय मूल्य अंकित मूल्य से कितना प्रतिशत कम था? ध्यान से देखिएगा, लिख देंगे यहां पर, माना कि एमपी बराबर 100 रुपया, किसी चीज का दाम कितना है, 100 रुपया है, और सीपी हमको पता नहीं है, अब सीपी यहां से निकालेंगे। ध्यान से देखिए, अभी जो पीछे फॉर्मूला बताया वही चीज लगाएंगे, तो क्या लगाएंगे, एमपी गुना 100 माइनस डिस्काउंट, तो क्या बचेगा यहां पर 77 बराबर सीपी हमको निकालना है और गुना 10% का लाभ हुआ है, इसका मतलब 110% हो जाएगा कि 100 प्लस प्रॉफिट, पीछे जो बताए ना वही फार्मूला लगेगा। देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया और यहां से काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा 7, यानी कि सीपी का मान कितना आ गया, सीपी बराबर 70 रुपया। यानी कि मान लीजिए कि इसका दाम है अंकित मूल्य 100 रुपया है तो रुपया मान लेंगे यह सौ रुपया, सत्तर रुपया है, कितना है यह 70 रुपया। अब ध्यान से देखिए क्या कहता है क्वेश्चन में, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य अंकित मूल्य से, अंकित मूल्य से, यानी कि क्रय मूल्य अंकित मूल्य से, इससे यह कितना कम है, तो कम है 30। और उसके बाद यह बात पूछा गया कि प्रतिशत में कितना कम है, किससे कंपेयर किया गया है, एमपी से, यानी कि अंकित मूल्य से, और गुना कर देंगे कितना, 100%। ध्यान से देखिएगा, 100 से 100 कैंसिल हो गया, फाइनल रिजल्ट कितना आ गया, 30% कम है, अर्थात जिस ऑप्शन में 30% दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 में कहता है कि निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या लगभग मान आना चाहिए। ध्यान से देखिएगा, कुछ नहीं है क्वेश्चन में, क्या करेंगे, लिखेंगे एक बटा पांच का है तो का रहने दीजिए, पहले कोष्ठ की क्रिया करेंगे और कोष्ठ में भी का की क्रिया करेंगे। तो जब का की क्रिया आप कीजिएगा तो देखिए ये क्या होगा, इससे यह कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा एक बटा नौ। उसके बाद देखिए भाग है तो यह उलट जाएगा, तो क्या हो जाएगा नौ बटा एक हो जाएगा। तो इससे यह क्या हुआ, कैंसिल हो गया, अर्थात क्या बच रहा हम लोग के पास एक बटा पांच, एक बटा पांच और गुना हो जाएगा का मतलब, और यहां पर क्या बचा फाइनल एक गुना एक बराबर क्या हो जाएगा एक बटा पांच, क्या हो जाएगा एक बटा पांच, और जिस ऑप्शन में एक बटा पांच होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन किसी ऑप्शन में एक बटा पांच नहीं है, इसका मतलब ऑप्शन के अनुसार देखिए यहां लगभग बोला गया लेकिन लगभग तो आ नहीं रहा है, डायरेक्ट एक्यूरेट इसका जो वैल्यू है वह आ रहा है। लगभग की बात किया जाएगा तो इसका आंसर क्या हो सकता है, डी हो सकता है, नहीं तो हमारा जो सही ओरिजिनल आंसर है एक बटा पांच हमारा आंसर हो जाएगा। मान सकते हैं कि डी आंसर हो सकता है। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 भी यह भी सिंप्लीफिकेशन का ही क्वेश्चन है। ध्यान से देखिएगा इसको कैसे सोल्व करेंगे। क्या लिखेंगे, एक बटा दस का एक बटा दस लिख देंगे। उसके बाद क्या लिखेंगे, एक बटा बीस का एक बटा बीस लिख देंगे। का है तो पहले का की क्रिया करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार बटा पांच हो जाएगा। उसके बाद देखिए भाग है तो भाग है तो यह पलट जाएगा, यह पलट जाएगा तो कितना हो जाएगा पांच बटा चार हो जाएगा। तो इससे यह कैंसिल हो जाएगा और इससे यह कैंसिल हो जाएगा, यानी कि इसका मान तो वन हो गया। अब तो कहीं इसमें कुछ होने वाला है नहीं। क्या हो जाएगा एक बटा और बीस में दस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा दो सौ, और जिस ऑप्शन में एक बटा दो सौ दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 में कहता है कि एक व्यक्ति किसी वस्तु को 20% के लाभ पर बेचना चाहता है, लेकिन उसने 20% की हानि पर 480 रुपया में बेचा। आवश्यक लाभ प्राप्त करने के लिए उसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए, यानी कि 20% लाभ प्राप्त करने के लिए उसको कितना में बेचना चाहिए। ध्यान से देखिएगा, 20% हानि पर बेचा, इसका मतलब बचा कितना 80%। 80% बराबर कितना 480 रुपया, यानी कि 10% निकाल लीजिए, 10% बराबर क्या हो जाएगा आठ छक, यानी कि 60 रुपया। अब ध्यान से देखिएगा, 100% उसका पूंजी या 20% लाभ, यानी 120% लाभ बराबर, यानी कि 120% बराबर क्या होगा, यानी कि 120% बराबर इधर से 12 से गुना किए तो इधर भी 12 से गुना कर देंगे, कितना होगा बारह छक बहत्तर, सात सौ बीस रुपया। आज जिस ऑप्शन में 720 रुपया दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 में कहता है कि 15 मीटर त्रिज्या के गोलाकार उद्यान में 24 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से बगीचे के अंदर 2 मीटर चौड़े मार्ग का निर्माण किया जाना है। मार्ग बनाने की लागत कितनी होगी? मान लीजिए कि यह एक बगीचा है जिसका त्रिज्या दिया हुआ है, यहां से यहां तक कितना है, 15 मीटर है। कह रहा है कि 2 मीटर चौड़ा, मान लीजिए ऐसे है, ऐसे है, तो जब 2 मीटर कम हो जाएगा इस 15 में से, तो अब कितना हो गया त्रिज्या इसका, 13 मीटर। अब हम लोग क्या करेंगे, यह एक वृत्त है तो वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो हम लोग लिखेंगे, डायरेक्ट लिख देते हैं, लेकिन बगीचे का क्षेत्रफल, बगीचे का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, देखिए पाई आर स्क्वायर और माइनस पाई आर स्क्वायर, तो क्या करेंगे, पाई को कमल ले लेंगे और, और बड़ा वाला स्क्वायर एक बार, एक बार छोटा वाला स्क्वायर कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, इसका मान लेना है बाईस बटा सात और गुना एक बार जोड़ेंगे एक बार घटाएंगे। देखिए बड़ा वाला के जगह पर आर, आर पंद्रह लेंगे, छोटा वाला की जगह पर तेरह लेंगे, तो एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटाएंगे, तो एक बार घटाएंगे तो दो हो जाएगा और जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा, और इससे यह कट जाएगा, कितना हो जाएगा, सात चौका अट्ठाईस, कितना, सात चौका अट्ठाईस, यानी कि यह कितना आ रहा है हम लोगों के पास, <clears throat> जो जितना भी आ रहा है यह मीटर स्क्वायर हो जाएगा, या इसका हम लोग गुना कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, चार चार दूना आठ और आठ दूना सोलह के छह हासिल एक हो जाएगा, आठ दूना सोलह और एक सत्रह, यानी एक सौ छिहत्तर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा क्या कहता है कि चौबीस रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से, यानी कि एक मीटर मीटर स्क्वायर का जो लागत है वह चौबीस रुपया है, तो एक सौ छिहत्तर मीटर स्क्वायर का लागत कितना होगा, एक सौ छिहत्तर गुना चौबीस हो जाएगा। तो जब इसका मल्टीप्लाई आप कीजिएगा तो आपके पास आएगा चार हजार दो सौ चौबीस रुपया, और जिस ऑप्शन में चार हजार दो सौ चौबीस रुपया दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 79। बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। क्वेश्चन नंबर 79 में कहता है कि यदि ए का 20 प्रतिशत बी का 35 प्रतिशत बराबर हो तो ए अनुपात बी बराबर हुआ। तो क्या करेंगे, लिखेंगे ए का 20 प्रतिशत बराबर है बी के 35 प्रतिशत के बराबर। तो देखिए 5 से काटेंगे तो यह 4 हो जाएगा और फिर 5 से काटेंगे तो यह 7 हो जाएगा, अर्थात ए अनुपात बी बराबर ये यहां जो होगा यह ए का मान होगा और यहां जो होगा वह बी का मान होता है, अर्थात सात अनुपात क्या हो जाएगा चार, और जिस ऑप्शन में सात अनुपात चार दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 80। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर 80 में क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 80 में कहता है कि ए, बी और सी एक काम को 550 रुपये में पूरा करने का ठेका लेते हैं। यदि ए और बी मिलकर काम का सात बटा कितना, सात बटा पांच भाग पूरा करते हैं तो सी का हिस्सा क्या है। क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का है और बनेगा सिंप्लीफिकेशन से, कुछ है ये नहीं है क्वेश्चन में। देखिएगा ए और बी काम का सात बटा ग्यारह काम खत्म कर दिया है, तो बचा है सी के लिए कितना, एक में से घटाइए, एक काम में से सात बटा ग्यारह घटेगा तो चार बटा कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। और यही इसका क्षमता भी बन गया, यह कैंसिल हो जाएगा, इसका जो रुपया जो बटेगा सात अनुपात चार के अनुपात में बटेगा, सात चार कितना हो जाएगा ग्यारह, अर्थात यहां से भी ले सकते थे, यही टोटल है। अनुपात ग्यारह बराबर कितना, पांच सौ पचास रुपया, अर्थात अनुपात एक बराबर पांच से कटेगा पचास रुपया, अर्थात अनुपात चार बराबर हमें कितना प्राप्त होगा, अनुपात चार बराबर दो सौ रुपया। यानी कि अनुपात चार किसके बारे में दर्शा रहा है, सी के बारे में, और यही सी का हिस्सा है। जिस ऑप्शन में दो सौ दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 यह इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। कहता है यदि 2000 रुपया की मूलधन को 10% वार्षिक दर से चक्रवृद्धि पर उधार में दिया जाता है तो दूसरे वर्ष का ब्याज क्या होगा। देखिए पहला वर्ष, दूसरा वर्ष, तो पहले वर्ष में 10% का ब्याज लग रहा है, रेट है तो 10% रहेगा। दूसरे साल में दस प्रतिशत, दस प्रतिशत जो है लगेगा, ये हटा देते हैं इसको, अच्छा रहने भी देंगे तो कोई बात नहीं, 10% रहेगा। अब फिर प्लस हो जाएगा किसका, 10% का 10% और आपके सामने आ जाएगा। तो देखिए कैंसिल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा एक, यानी कि दूसरे साल जो ब्याज हमको प्राप्त होगा वह कितना प्रतिशत के बराबर रहेगा, 11%। यानी लिख सकते हैं हम लोग कि दूसरे साल का ब्याज बराबर ग्यारह रुपया में बदलने के लिए, अब देखिए मूलधन के एक प्रतिशत से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, मूलधन का एक प्रतिशत बीस हो जाएगा। मूलधन हमारा कितना है, दो हजार रुपया है, ग्यारह दूना बाईस अर्थात दो सौ बीस रुपया। दूसरे साल उसको जो ब्याज मिलेगा ना वह दो सौ बीस रुपया मिलेगा। पहले साल कितना मिलता, देखिए दस परसेंट मूलधन का निकालिए दस परसेंट तो कितना हो जाता, दो सौ रुपया। अर्थात जिस ऑप्शन में दो सौ बीस रुपया दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 में कहता है कि एक निश्चित दूरी को तय करने में ए और बी द्वारा लिए गए समय का अनुपात सात अनुपात नौ है, उनकी क्रमशः चालों का अनुपात क्या होगा। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, समय और समय का अनुपात हमको दिया हुआ है सात अनुपात नौ का दिया हुआ है। जो दूरी है वह क्या है, दूरी है जो निश्चित है दोनों के लिए, दोनों में एक एक है दूरी, मान लीजिए दो बी सी कुछ भी मान सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो चालों का अंतर चाहिए, तो चा, सॉरी चालों का अनुपात चाहिए, चालों का अनुपात, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, एक बटा सात एक बटा नौ हो जाएगा। देखिए दूरी बटा समय, दूरी बटा समय चाल, तो क्या हो जाएगा, जब इसका आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो सात अनुपात नौ में बन जाएगा, सॉरी सात अनुपात नौ बोल रहे हैं, ये तो यहां ना चला जाएगा, नौ अनुपात सात हो जाएगा, सॉरी ये जाएगा यहां नौ अनुपात सात हो जाएगा। एक और भी बात होता है, देखिए जब दूरी दूरी जब समान होता है, यानी कि दूरी निश्चित होता है, तो समय का उल्टा चाल होता है और चाल का उल्टा समय होता है। तो आप डायरेक्ट भी इसको लिख सकते थे, इसका उल्टा कि नौ अनुपात सात आंसर हो गया। अर्थात जिस ऑप्शन में नौ अनुपात सात दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 में कहता है ट्रेन ए 50 किलोमीटर की दूरी 30 मिनट में तय करती है। यदि ट्रेन बी की चाल ट्रेन ए की चाल से 40% अधिक है तो क्रमशः दोनों ट्रेन की चालों का अनुपात है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। ए और बी, पहले इसकी चाल निकाल लीजिए। देखिए तो दूरी दिया हुआ है और वहां मिनट दिया हुआ है, तो इसका चाल बराबर, यहां चाल क्या हो जाएगा, देखिए पचास पचास और बट्टा में हो जाएगा कितना तीस, और दो से भाग देंगे क्योंकि यह किलोमीटर में है और वह मिनट में है, तो यह घंटा में बन गया। क्या हो गया, घंटा में बन गया, यानी कि एक घंटा, यानी घंटा से भाग देंगे तो पचास हो गया। और इसको गुना गुना क्या करेंगे, दो से गुना कर दीजिए। जब इसको दो से गुना कर देंगे, देखिए ये अलग चीज हो गया, इसको नहीं अभी घंटा में बदल गया, यानी कि हम आपको ऐसे बता देते हैं, देखिए अलग से इसको बना के बता देते हैं। देखिए इसका जो चाल है, ए का जो चाल होगा 50 किलोमीटर दूरी है, लेकिन क्या है 30 मिनट में तय करती है, तो इसको दो से गुना कर देंगे तो यह 60 मिनट हो गया, अर्थात 50 किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए इसका चाल ऐसे बनेगा। तो देखिए क्या कर देंगे कि हम कर देंगे 50 किलोमीटर प्रति घंटा ना, इसको दो से गुना कर देंगे, यदि यह 100% है तो इससे 40% ज्यादा यह है, तो क्या हो जाएगा, लिख देंगे डायरेक्ट एक सौ चालीस परसेंट, कुछ सोचना ही नहीं है। यह देखिए यह 100 है तो यह कितना हो जाएगा, 20 से कटेगा तो 5 हो जाएगा और यह 20 से कटेगा तो 7 हो जाएगा, अर्थात उनके चालों का जो अनुपात होगा पांच अनुपात सात हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 में कहता है कि किसी, यदि किसी संख्या का 50% किसी दूसरी संख्या के तीन चौथाई के बराबर है तो संख्याओं के बीच का अनुपात ज्ञात कीजिए। मान लीजिए पहली कोई संख्या है जो एक्स है उसका क्या कहता है 50 प्रतिशत किसी अन्य संख्या, दूसरी संख्या के वाई मान लिए उसके तीन चौथाई के बराबर है। इसका मतलब हुआ, देखिए ये परसेंटेज हटेगा तो बट्टा में क्या बनेगा 100, इसका मतलब हुआ एक और इसका मतलब हुआ दो, इससे यह कटेगा तो क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा दो। अर्थात x अनुपात y का मान निकालना है तो क्या हो जाएगा तीन अनुपात दो हो जाएगा। जिस ऑप्शन में तीन अनुपात दो दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 में कहता है कि जब एक साइकिल की कीमत में 20% की कमी होती है तब बिक्री में 20% की वृद्धि होती है, तो कुल राजस्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इसके लिए फॉर्मूला होता है A plus B plus A into B बटा हंड्रेड होता है। ध्यान से देखिएगा, और जितना इसका रिजल्ट आएगा, अगर पॉजिटिव आएगा तो लाभ होगा, नेगेटिव आएगा तो हानि होगा। ध्यान से देखिएगा, 20% की कमी यानी माइनस लिखेंगे यहां, 20% की कमी माइनस प्लस 20% की वृद्धि प्लस, फिर से आप देखिए यही जो मान रखेंगे ना वही प्लस माइनस मिला के यहां पर माइनस बनेगा, माइनस 20 गुना 20 और बट्टा में हो जाएगा कितना 100। देखिएगा ध्यान से, और परसेंटेज यहां पर आप लगा सकते हैं। देखिए यहीं पर यह 20 से 20 कैंसिल हो गया, प्लस 20 अब माइनस 20 दोनों कैंसिल हो गया। देख लीजिए इससे यह दोनों का कैंसिल हो गया, रिजल्ट क्या आया माइनस चार प्रतिशत। तो माइनस जब भी आएगा ना तो वह दर्शाता है हानि को, किसको, हानि को, और रिजल्ट अगर पॉजिटिव में आता तो यह दर्शाता है लाभ को। तो यहां पर निगेटिव आया है, इसका अर्थ हुआ चार प्रतिशत हानि, अर्थात जिस ऑप्शन में चार प्रतिशत हानि दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि प्रैक्टिस सेट आपको समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।